Welcome back to YouTube channel. आज हम लोग इस वीडियो में स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित आंदोलन एवं वर्ष के बारे में जो है चर्चा करेंगे। ये वीडियो जो है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल है। अगर आप लोग को वीडियो हमारी अच्छी और हेल्पफुल लगा करे तो आप हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल सब्सक्राइब जरूर किया करिए। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जो है वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा है बंग भंग आंदोलन यानी स्वदेशी आंदोलन कब हुआ था? ये जो 1905 में हुआ था। नेक्स्ट हमारा है मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो 1906 में जो है मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट हमारा है कांग्रेस का बंटवारा कब हुआ था? तो कांग्रेस का बंटवारा जो है 1907 में हुआ था। नेक्स्ट हमारा है होम रूल आंदोलन कब हुआ था? तो 1916 में जो है होम रूल आंदोलन हुआ था। नेक्स्ट हमारा है लखनऊ पैक्ट कब हुआ था? तो दिसंबर 1916 में जो है लखनऊ पैक्ट हुआ था। नेक्स्ट हमारा है मॉन्टेग्यू घोषणा कब हुई थी? तो 20 अगस्त 1917 को जो है मॉन्टेग्यू घोषणा हुई थी। नेक्स्ट हमारा है खिलाफत आंदोलन कब हुआ था? तो 1919 में जो है खिलाफत आंदोलन हुआ था। और अक्सर एग्जाम में जो है खिलाफत आंदोलन के बारे में पूछता है, तो हम लोग को जो है ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हमारा है जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो 13 अप्रैल 1919 को जो है जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। और यह जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट हमारा है रॉलेट एक्ट की घोषणा कब हुई थी? 19 मार्च 1919 को जो है रॉलेट एक्ट की घोषणा की गई थी। नेक्स्ट हमारा है हंटर कमीशन की रिपोर्ट कब प्रकाशित हुई थी? तो 18 मई 1920 को जो है हंटर कमीशन की रिपोर्ट जो है प्रकाशित हुई थी। नेक्स्ट हमारा है कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन कब हुआ था? तो दिसंबर 1920 में जो है कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन हुआ था। नेक्स्ट हमारा है असहयोग आंदोलन की शुरुआत कब की गई थी? तो 1 अगस्त 1920 को जो है असहयोग आंदोलन की शुरुआत की गई थी। और असहयोग आंदोलन जो है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, अक्सर पूछा जाता है, तो इसको आप लोग जो है ध्यान से देखिएगा, रट लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा क्या है चौरा चौरी कांड कब हुआ था? तो 5 फरवरी 1922 को जो है चौरा चौरी कांड हुआ था और यह जो है बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट हमारा है स्वराज पार्टी की स्थापना कब हुई थी? 1 जनवरी 1923 को जो है स्वराज पार्टी की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट हमारा है हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? अक्टूबर 1924 में जो है हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट हमारा है साइमन कमीशन की नियुक्ति कब हुई थी? 8 नवंबर 1927 को जो है साइमन कमीशन की नियुक्ति हुई थी।
नेक्स्ट हमारा क्या है, साइमन कमीशन का भारत में आगमन कब हुआ था? 3 फरवरी 1928 को जो है साइमन कमीशन का भारत में आगमन हुआ था। नेक्स्ट हमारा है, नेहरू रिपोर्ट कब प्रकाशित हुई थी? अगस्त 1928 में जो है नेहरू रिपोर्ट स्थापित हुई थी। नेक्स्ट हमारा है, बारदौली सत्याग्रह कब हुआ था? तो बारदौली सत्याग्रह जो है अक्टूबर 1928 में हुआ था और यह जो है बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट हमारा है, लाहौर षड्यंत्र केस कब हुआ था? 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतालीस को उनतीस को जो है लाहौर षड्यंत्र केस हुआ था। नेक्स्ट हमारा है, कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन कब हुआ था? दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को जो है कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन हुआ था। नेक्स्ट हमारा क्या है, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? 7 सितंबर 1931 को जो है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था और प्रथम गोलमेज सम्मेलन जो है 1930 को हुआ था। और हम लोग को यह भी ध्यान रखना है कि महात्मा गांधी जी ने जो है द्वितीय सम्मेलन में भाग लिया था और तीनों सम्मेलन में भाग लेने वाले एकमात्र कौन थे? तो बी आर अंबेडकर जी जो है तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे। नेक्स्ट हमारा है, स्वाधीनता दिवस की घोषणा कब हुई थी? तो कब हुई थी? 2 जनवरी 1930 को जो है स्वाधीनता दिवस की घोषणा की गई थी। नेक्स्ट हमारा है, नमक सत्याग्रह कब हुआ था? तो नमक सत्याग्रह जो है 12 मार्च 1930 से 5 अप्रैल 1930 तक जो है नमक सत्याग्रह चला था। नेक्स्ट हमारा क्या है, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ था? तो 6 अप्रैल 1930 को जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ था। नेक्स्ट हमारा है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? तो 12 नवंबर 1930 को क्या हुआ था हमारा प्रथम गोलमेज सम्मेलन हुआ था। नेक्स्ट हमारा है, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो 8 मार्च 1931 को जो है गांधी इरविन समझौता हुआ था और ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो है बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट हमारा है, कम्युनल अवार्ड यानी सांप्रदायिक पंचांग कब जारी किया गया था? तो 16 अगस्त 1932 को जो है जारी किया गया था। नेक्स्ट हमारा क्या है, पूना पैक्ट, यहाँ पूना होगा पना लिख दिया है। पूना पैक्ट कब हुआ था? तो सितंबर 1932 को जो है पूना पैक्ट हुआ था। नेक्स्ट हमारा है, तृतीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? तो 17 नवंबर 1932 को जो है तृतीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था। नेक्स्ट हमारा है, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब किया गया था? तो मई 1934 में जो है कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन किया गया था। नेक्स्ट हमारा है, फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन कब हुआ था? तो 1 मई उन्नीस सौ उनतालीस को जो है फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किया गया था। नेक्स्ट हमारा क्या है, मुक्ति दिवस। मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है, कब से शुरू हुआ? तो 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस से जो है मुक्ति दिवस शुरू हुआ। मुक्ति दिवस जो है अक्सर किसी किसी एग्जाम में जो है अक्सर पूछ देता है, तो आप लोग को जो है ध्यान में रखना है इसको भी। नेक्स्ट हमारा है, पाकिस्तान की मांग कब हुई थी? तो 24 मार्च 1940 को जो है पाकिस्तान की मांग की गई थी।
नेक्स्ट हमारा है अगस्त प्रस्ताव कब पारित हुआ था? तो 8 अगस्त 1940 को जो है अगस्त प्रस्ताव पारित हुआ था। नेक्स्ट हमारा है भारत छोड़ो प्रस्ताव कब पारित हुआ था? तो 8 अगस्त 1942 में जो है भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित हुआ था। नेक्स्ट हमारा क्या है, क्रिप्स मिशन का प्रस्ताव कब आया? तो मार्च 1942 में जो है क्रिप्स मिशन का प्रस्ताव आया। नेक्स्ट हमारा है शिमला सम्मेलन कब हुआ? तो शिमला समझौता जो है 25 जून 1945 को जो है शिमला सम्मेलन हुआ था। नेक्स्ट हमारा क्या है, नौसेना का विद्रोह कब हुआ? 19 फरवरी 1946 में जो है नौसेना का विद्रोह हुआ। नेक्स्ट हमारा है प्रधानमंत्री एटली की घोषणा कब की गई? तो 15 मार्च 1946 में जो है प्रधानमंत्री एटली की क्या की गई, घोषणा जो है की गई। नेक्स्ट हमारा क्या है, कैबिनेट मिशन का आगमन कब हुआ? 24 मार्च 1946 को जो है भारत में कैबिनेट कैबिनेट मिशन का जो है आगमन हुआ। नेक्स्ट हमारा है प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस की शुरुआत कब से की गई? 16 अगस्त 1946 को जो है प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया गया। नेक्स्ट हमारा है अंतरिम सरकार की स्थापना कब हुई? तो दो दो सितंबर 1946 को जो है अंतरिम सरकार की स्थापना की गई। नेक्स्ट हमारा क्या है, माउंटबेटन योजना कब आई? तो माउंटबेटन योजना जो है 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है माउंटबेटन योजना आई भारत में। नेक्स्ट हमारा है भारत को स्वतंत्रता कब मिली? तो भारत को स्वतंत्रता जो है 15 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है भारत में स्वतंत्रता मिली। आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो। अब ऐसे ही हम जो है डेली टॉपिक वाइज आपके लिए जो है वीडियो लेकर आएंगे और ये सारी वीडियो जो है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। अगर आप लोग को वीडियो हमारी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जो है वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। Thanks for watching this video.